हेलो फ्रेंड्स, मेरे इस palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीजें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूंगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूं, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहूंगा, यह जो नंबर आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है यह मेरा WhatsApp नंबर है। अगर आप भी अपने हाथ की वीडियो बनवाना चाहते हैं या फोन कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो इस WhatsApp नंबर पर मैसेज सेंड कर सकते हैं। तो यहां पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है कुछ इस तरह से एक स्क्वायरिश शेप में नजर आ रही है, जो इंडिकेट करती है एक हार्ड वर्किंग टाइप की नेचर को। और अगर इनकी फिंगर्स को चेक किया जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं काफी अच्छी थिकनेस में इनकी फिंगर्स नजर आ रही हैं और फिंगर्स के ऊपर काफी सारी सीधी खड़ी रेखाएं बिल्कुल क्लियरली नजर आ रही हैं। आप देख सकते हैं ऐसी सीधी खड़ी रेखाओं की मैं बात कर रहा हूं जो इनके सभी फैलेंजेस के ऊपर हैं। इस तरह की रेखाएं होना बहुत ही पॉजिटिव माना जाता है। ऐसी सीधी खड़ी रेखाएं होने से नेटिव की जो नेचर है वो बहुत ही मिलनसार होती है। ऐसे व्यक्ति दूसरों के साथ बहुत ही तहजीब से बात करने वाले होते हैं। अब बात करते हैं फिंगर्स की थिकनेस की, तो यहां पर आप देख सकते हैं फिंगर्स काफी थिक है। बेस फैलेंजेस को अगर हम चेक करें तो काफी अच्छी थिकनेस है, जिस वजह से अच्छी एनर्जी एंड स्टेमिना इनके भीतर रहने वाला है। अगर हम लंबाई की बात करें तो यहां पर आप देख सकते हैं इनकी सूर्य फिंगर और गुरु फिंगर दोनों की लंबाई यहां पर लगभग एक समान नजर आ रही है। दोनों फिंगर्स का एक लेंथ में होना इंडिकेट करता है कि नेटिव के भीतर काफी अच्छी क्रिएटिव एंड आर्टिस्टिक क्वालिटीज तो रहेंगी ही, साथ ही साथ काफी अच्छी लीडरशिप क्वालिटीज भी इनके भीतर रहने वाली हैं। क्योंकि सूर्य फिंगर जो है अगर यह अच्छी लंबाई में हो तो नेटिव आर्टिस्टिक क्वालिटीज लिया होता है, क्रिएटिविटी काफी अच्छी होती है। और अगर गुरु फिंगर अच्छी लेंथ में हो तो ऐसे व्यक्ति के भीतर काफी अच्छी लीडरशिप क्वालिटीज होती हैं। ऐसा व्यक्ति दूसरों को यानी कि किसी टीम को लीड करने की कैपेसिटी रखता है। बात करते हैं शनि फिंगर की। आप देख सकते हैं शनि फिंगर बिल्कुल स्ट्रेट है, यहां पर किसी तरह की कोई कमी इस फिंगर में नजर नहीं आ रही, जिस वजह से ऐसे नेटिव काफी मेहनती नेचर के होते हैं और अपनी इसी क्वालिटी की वजह से काफी अच्छी प्रोग्रेस पाने में कामयाब रहते हैं। अब बात करते हैं इनकी मरकरी फिंगर की। आप देख सकते हैं मरकरी फिंगर की लंबाई को यहां तक पहुंचती है, जो सूर्य फिंगर का टॉप फैलेंज है, इस फैलेंज तक अगर मरकरी फिंगर पहुंचती है तो ऐसे व्यक्ति के कम्युनिकेशन स्किल्स काफी अच्छे होते हैं। स्ट्रॉन्ग कम्युनिकेशन स्किल्स के साथ साथ ऐसे नेटिव के भीतर काफी अच्छी, अ, कम्युनिकेशन स्किल्स और बिजनेस एक्यूमेन रहता है और कैलकुलेशंस करने की काफी अच्छी कैपेबिलिटी भी ऐसे नेटिव के अंदर रहती है।
और यहाँ पर आप देख सकते हैं फिंगर्स, सभी के सभी फिंगर्स आपस में बिल्कुल सटी हुई नजर आ रहे हैं। बिल्कुल यहाँ पर अगर आप देखोगे कोई भी गैप नजर नहीं आ रहा। इस तरह की फिंगर्स अगर हो, बिल्कुल भी गैप्स ना हो, रोशनी आर पर नजर ना आ रही हो, तो एक पॉजिटिव चिन्ह के तौर पर इसको लिया जाता है। ऐसे नेटिव की मनी मैनेजमेंट काफी अच्छी रहती है। ऐसे व्यक्ति धन की अहमियत को समझते हैं और धन को बहुत सोच समझकर खर्च करने वाले होते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनके सभी माउंट्स को और इनकी सभी रेखाओं को भी। तो यहाँ पर अगर मैं एक लाइन ड्रॉ करता हूं तो कुछ इस तरह की एक रेखा बनकर सामने आ रही है, जिसमें आप देख सकते हैं कोई भी माउंट यहाँ पर लो सेट होता हुआ नजर नहीं आ रहा। सभी माउंट्स को यहाँ पर काफी अच्छी स्पेस मिल रही है। हल्का सा माउंट यहाँ पर जो मरकरी है लो सेट लगेगा आपको, लेकिन यह नेचुरल है। इतना माउंट तो नॉर्मली सभी का लो सेट होता है, तो यहाँ पर किसी भी माउंट को हम लो सेट में कंसीडर नहीं करेंगे। और अगर हम देखें इनके बृहस्पति माउंट को, तो बहुत अच्छी स्पेस इनके बृहस्पति माउंट को मिल पा रही है। बृहस्पति माउंट को सिर्फ स्पेस ही नहीं मिल पा रही, बल्कि यह माउंट उभरा हुआ भी है। यहाँ पर हमने देखा था कि इनकी जो बृहस्पति फिंगर्स की लेंथ बहुत अच्छी है, उसी के साथ साथ अगर बृहस्पति माउंट की भी सपोर्ट मिले तो ऐसे नेटिव बहुत ही नॉलेजेबल होते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं बृहस्पति माउंट उभरा हुआ है और बृहस्पति माउंट पर ऊपर की तरफ उठने वाली कुछ रेखाएं आपको नजर आएंगी यहाँ पर, जो इनके लाइफ लाइन से निकलकर इस तरह से ऊपर की तरफ बढ़ रही हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं एक से ज्यादा रेखाएं हैं। इस तरह की रेखाओं को प्रोग्रेस लाइंस का नाम दिया जाता है। जिन भी लोगों के हाथ में इस तरह की अपवर्ड आने वाली रेखाएं हों और बृहस्पति माउंट तक पहुंचे, ऐसे व्यक्ति लाइफ में काफी प्रोग्रेस करते हैं। निरंतर प्रोग्रेस ऐसे लाइफ व्यक्ति की लाइफ में बनी रहती है। और खासतौर पर अगर भाग्य रेखा भी साथ दे तो 36 के आसपास की एज के बाद से ऐसे व्यक्ति को काफी अच्छी तरक्की लाइफ में देखने को मिलती है। और यहां पर आप देख सकते हैं इनके अंगूठे के ऊपर बनने वाला बुद्धाजाई का चिन्ह, यह जो चिन्ह यहां पर नजर आ रहा है बिल्कुल आंख जैसी आकृति बनती हुई, इस तरह के चिन्ह को बुद्धाजाई का चिन्ह कहा जाता है। और जिनके भी अंगूठे के ऊपर इस तरह का चिन्ह होता है, ऐसे व्यक्ति की सिक्स सेंस बहुत अच्छी होती है। छठी इंद्री जिसको हम कहते हैं सक्रिय रहती है। ऐसे व्यक्ति को पूर्व आभास होने लगते हैं। आने वाली घटनाओं के बारे में पहले से ही आभास हो जाना एक नेचुरल रिजल्ट है इस चिन्ह का। ऐसे व्यक्ति को अगर खुद के साथ कुछ अच्छा या बुरा होने वाला हो या ऐसा ही कुछ अपने किसी करीबी मित्र के साथ या किसी रिलेटिव के साथ होने वाला हो, उसका पूर्व आभास ऐसे व्यक्ति को एडवांस में यानी कि पहले ही हो जाता है। तो इस तरह के रिजल्ट्स इस तरह के चिन्ह के होने की वजह से नेटिव को मिल सकते हैं। आगे देख सकते हैं आप इनके शनि माउंट को। शनि माउंट यहाँ पर हल्का सा दबता हुआ नजर आ रहा है। शनि माउंट बहुत ज्यादा उठा हुआ नहीं है। यहाँ पर आप देख सकते हैं यह जो एरिया है यह शनि का एरिया कहलाता है। हल्का सा अंदर की तरफ दबता हुआ यह माउंट इंडिकेट करता है कि नेटिव को लाइफ में काफी मेहनत करनी पड़ेगी। और अगर शनि रेखा हाथ में मौजूद ना हो तो मेहनत और ज्यादा बढ़ जाती है। लेकिन यहाँ पर एक अच्छी चीज है कि शनि रेखा मौजूद है लेकिन बहुत स्ट्रेंथ में नहीं है। आप देख सकते हैं शनि रेखा की पोजीशन किस तरह से यहाँ पर आपको नजर आएगी, हल्की ब्रांच, उसके बाद इस एरिया में, उसके बाद आपको यह रेखा इस एरिया में नजर आएगी। बीच में कुछ ब्रेक्स नजर आ रही हैं जो अप्स एंड डाउन्स को इंडिकेट करती हैं। और इस एरिया में जो लगभग 36 की एज रहेगी, यहां से अगर आप देखोगे तो यह जो ऊपर की रेखा है ये बहुत स्ट्रांग है। 36 की एज के बाद इनकी लाइफ में काफी अच्छी तरक्की इनको देखने को मिलेगी। बेशक यहाँ पर हार्डवर्क थोड़ा सा ज्यादा रहेगा, लेकिन काफी अच्छी प्रोग्रेस यह जरूर कर पाएंगे क्योंकि प्रोग्रेस लाइंस भी मौजूद हैं और शनि रेखा भी यहाँ से स्ट्रांग होती हुई नजर आ रही है। अब बात करते हैं इनके सूर्य माउंट की, तो यहाँ पर आपको नजर आएगा यह जो सूर्य माउंट है इसके ऊपर एक से ज्यादा रेखाओं का होना। यह जो रेखाएं हैं सूर्य रेखाएं कहलाती हैं। दोस्तों अगर किसी व्यक्ति के हाथ में एक सीधी सूर्य रेखा हो तो वो ज्यादा अच्छी होती है क्योंकि उससे नेटिव का फोकस रहता है। ऐसा व्यक्ति जिसके हाथ पर एक लंबी सूर्य रेखा हो, कुछ इस तरह की आपको ड्रॉ करके दिखाना चाहूंगा। अगर किसी व्यक्ति के हाथ में यहां से कोई रेखा शुरू हो और यहां तक पहुंच रही हो, इस रेखा को सूर्य रेखा कहेंगे। ऐसा व्यक्ति छोटी एज से ही पॉपुलर होना शुरू हो जाता है, फेमस होना शुरू हो जाता है अगर इस तरह की लंबी रेखा हो। लेकिन इसके बिल्कुल विपरीत अगर यह रेखा यहां से शुरू हो, जैसे इस हाथ में हम देख सकते हैं यह रेखा हार्ट लाइन के पास से शुरू हो रही है, तो इस तरह की रेखा होने से नेटिव को जो नेम एंड फेम है, जो पॉपुलैरिटी है, वो लेटर एज में चलकर ही मिल पाती है। यहाँ पर लगभग 58 की एज शुरू होती है यहाँ से हार्ट लाइन से, तो 58 की एज के बाद काफी अच्छी पॉपुलैरिटी रहेगी। उसी के साथ साथ आप देख सकते हैं दो रेखाएं हैं यहाँ पर, एक की बजाय दो सूर्य रेखाएं हैं, जिसकी वजह से दो तरह की कैपेबिलिटीज ऐसे नेटिव के भीतर रहती हैं। ऐसा व्यक्ति एक समय पर दो काम इकट्ठे करने की क्षमता भी रखता है। तो आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इनके मरकरी माउंट को। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मरकरी माउंट हल्का सा लो सेट है लेकिन उभरा हुआ है। यह जो एरिया है बिल्कुल उठा हुआ एरिया आपको नजर आएगा और इस तरह का मरकरी माउंट होना नेटिव के कम्युनिकेशन स्किल्स को एनहेंस करता है। आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको इस तरह की दो से तीन खड़ी रेखाएं नजर आएंगी। ऐसी रेखाओं का होना बहुत ही पॉजिटिव चिन्ह है। जिस भी व्यक्ति के हाथ में इस तरह की खड़ी रेखाएं मरकरी माउंट के ऊपर होती हैं, ऐसे व्यक्ति दूसरों की हेल्प करने वाले होते हैं, सिंपैथेटिक नेचर के होते हैं और अपने शब्दों से, कर्मों से या अपनी किसी न किसी खास क्वालिटी से दूसरों की मदद कर सकते हैं और दूसरे व्यक्ति भी इनसे सलाह लेना पसंद करेंगे जिनके हाथ पर ऐसी खड़ी रेखाएं मरकरी माउंट के ऊपर हों। और अगर यहाँ पर पांच से छह रेखाएं हों तो और भी ज्यादा प्रभावशाली हो जाती हैं।
आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनकी लाइन ऑफ हार्ट को। आप देख सकते हैं हार्ट की लाइन यहाँ पर किस तरह से बिल्कुल स्ट्रेट नजर आ रही है। इस तरह की हार्ट लाइन और अंत में एक विष्णु सिंबल बनाती हुई हार्ट लाइन नजर आ रही है। यहाँ पर इस तरह का चिन्ह दोस्तों जिनके भी हाथ के ऊपर होता है वो व्यक्ति बहुत ही भाग्यशाली होते हैं। यहाँ पर इनके हाथ में हमें ऐसे दो चिन्ह नजर आ रहे हैं जो बहुत ही लकी हैं। एक तो बुद्धा जाई का चिन्ह और दूसरा यह विष्णु सिंबल। इस तरह का चिन्ह जिनकी भी हथेली पर होता है ऐसे व्यक्ति बहुत अच्छी तरक्की अपनी लाइफ में कर पाते हैं। लेकिन अगर ऐसा व्यक्ति गलत रास्ते पर चलकर या अनफेयर मीन से पैसा कमाने की कोशिश करे तो लाइफ में दिक्कतें बढ़ सकती हैं। तो इसीलिए जिनके भी हाथ पर यह विष्णु सिंबल बनता है उन्हें हमेशा मैं यही सजेस्ट करता हूं कि लाइफ में सही रास्ते पर चलते हुए धन कमाएं, गलत तरीके से बिल्कुल भी धन ना कमाएं, ताकि आपकी लाइफ में किसी तरह की कोई अड़चन ना आए। और आप देख सकते हैं ओवरऑल हार्ट की लाइन बहुत अच्छी है, कोई मेजर इशू यहाँ पर नजर नहीं आ रहा। कुछ हल्की ब्रांचेस यहाँ पर इस तरह की होने की वजह से कई बार ब्लड प्रेशर जैसी दिक्कतें लेटर एज में चलकर आ सकती हैं, लेकिन यहाँ पर कोई मेजर इशू इनकी हार्ट की लाइन इंडिकेट नहीं कर रही। अब बात करते हैं इनकी माइंड लाइन की। आप देख सकते हैं माइंड की लाइन कुछ इस तरह से काफी अच्छी लेंथ में है और यहाँ पर यह रेखा शुरू से ही एक अच्छा गैप इंडिकेट कर रही है। इस तरह का गैप होने से नेटिव काफी इंडिपेंडेंट नेचर का होता है, अपनी सारे डिसीजंस खुद से लेने वाला होता है और अब ऐसे व्यक्ति अपने स्वभाव के पक्के होते हैं, जिस काम को करने की ठान लेते हैं उसको कर कर ही दम लेते हैं। इस तरह की नेचर व्यक्ति की रहती है। ओवरऑल माइंड लाइन में कोई भी दिक्कत नजर नहीं आ रही, बहुत अच्छी माइंड की लाइन है, जिस वजह से माइंड इनका शार्प रहने वाला है। बात करते हैं इनकी लाइन ऑफ लाइफ की। यहाँ पर आप देख सकते हैं लाइफ की लाइन काफी अच्छी लेंथ में नजर आ रही है और लाइफ लाइन से एक ब्रांच निकलकर चंद्र माउंट की तरफ बढ़ती हुई दिखाई दे रही है। आप देख सकते हैं यह रेखा, इसमें से एक रेखा का इस तरह से बाहर की तरफ निकलना और एक रेखा से यहाँ पर इस तरह का फिश जैसा सिंबल बनाना। यह चिन्ह होने से नेटिव फॉरेन ट्रेवल्स करता है, विदेश यात्रा करने की संभावनाएं रहती हैं और साथ ही साथ यह चिन्ह अगर हथेली पर हो तो ऐसे व्यक्ति को इनहेरिटेड वेल्थ मिलने की संभावनाएं काफी ज्यादा बढ़ जाती हैं। ऐसे व्यक्ति अपनी लाइफ में अचानक धन कई बार पाते हैं, तो यह एक बहुत ही लकी चिन्ह के तौर पे माना जाता है और इस ब्रांच का बाहर की तरफ निकलना इंडिकेट करता है लंबी दूरी की यात्राओं को, क्योंकि यह जो एरिया रहता है यह चंद्र का एरिया होता है और इस लाइफ लाइन की कोई ब्रांच अगर यहाँ तक पहुंचती है तो ऐसे व्यक्ति लाइफ में कई बार विदेश यात्राएं करते हैं। और आप देख सकते हैं इस रेखा की लंबाई काफी अच्छी है, जिस वजह से जो इनकी एज है 75 से लेकर 80 के आसपास रहने की संभावनाएं रहेंगी। और चंद्र माउंट की बात की जाए तो चंद्र माउंट के ऊपर आपको काफी सारी ऐसी रेखाएं नजर आएंगी जिनकी वजह से शॉर्ट डिस्टेंस ट्रैवलिंग भी लाइफ में बहुत रहती है। ऐसे व्यक्ति काफी ट्रैवल करते हैं और थोड़ी एंग्जाइटी की दिक्कत भी इन रेखाओं की वजह से होने की संभावना रहती है। अगर देखा जाए इनके वीनस माउंट को, वीनस माउंट के ऊपर काफी सारी ऐसी रेखाएं होना पॉजिटिव नहीं होता। इस तरह की रेखाएं होने से नेटिव को फैमिली से जुड़ी दिक्कतें, फैमिली से जुड़ी वरीज रहने की संभावना रहती है। तो दोस्तों यह कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पे मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।